Hi guys, welcome back to your channel Priya's Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के शौकीन लोगों के लिए Aaloo Fry. ये एकदम डिफरेंट स्टाइल का Aaloo Fry है। इसे आप सुबह को नाश्ते में या कभी सफ़र पर जाते समय पराठे, पूरी या रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। इसका टेस्ट काफ़ी अमेजिंग लगता है। इसके लिए पहले हम एक चटनी बना रहे हैं। उसके लिए मैंने थोड़ी सी लहसुन ली है, थोड़ी अदरक ली है, हरी मिर्ची ली है। हरी मिर्ची को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने इसमें एक मुट्ठी भर के धनिया का लिया है। अब इन सब चीज़ों को आप चाहें तो मिक्सर में भी क्रश कर सकते हैं, पर अगर आप उसे इस तरह से सिलबट्टे पे या किसी कूटने वाली चीज़ में करेंगे तो इसकी चटनी बहुत अच्छी लगती है। इसका टेक्सचर एकदम दरदरा सा लगता है। अब यहाँ पर मैंने 90% बॉयल आलू लिए हैं। आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा गले हुए नहीं हैं। इन्हें मैंने छील लिया है और ये छोटे आलू मैंने लिए हैं, इसलिए मैं इनके दो पीसेस ही कर रही हूँ। अगर आप इससे बड़े आलू लेते हैं तो आप उसके चार या तीन पीस भी कर सकते हैं। इनको अब हम एक तरफ कर देंगे और अब हम लेंगे एक फ्राइंग पैन। उसमें हम दो चम्मच बड़े वाले तेल के डालेंगे जो हम खाना बनाने के टाइम पर यूज़ करते हैं। और इसमें मैंने जीरा डाला है। जीरा आपको थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लेना है क्योंकि इसमें इसका मेन टेस्ट रहता है। अब इन आलू को हम चार से पाँच मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। बीच बीच में उसे इस तरह से हिलाते रहेंगे। इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक इसके ऊपर एक गोल्डन ब्राउन लेयर ना आ जाए। आप देख रहे हैं कि ये धीरे धीरे चारों तरफ से आ रही है लेयर और इसे बहुत अच्छे से घुमा घुमा के हमें पकाना है ताकि जो आलू हैं वो बराबर एक तरह से क्रिस्पी हो जाएं। इस सब्ज़ी में हमें जो हमने एक चटनी बनाई थी उसके अलावा सिर्फ नमक हल्दी ही डालना है। इसके अलावा अभी हमें और कोई भी इसमें मसाला यूज़ नहीं करना है। उसके बाद भी ये जो रेसिपी है बहुत अच्छी लगती है। अगर आप आलू पसंद करते हैं तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार। इसे पकाते पकाते चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हमने हल्दी और नमक डाल दिया है और इसे अब हम स्लो फ्लेम पर तीन मिनट के लिए पकाएंगे। हल्दी और नमक डालने के बाद इसकी जो ऊपर की क्रिस्पी लेयर है ये और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है और आप चाहें तो इसे ढक के भी पका सकती हैं। अब तीन मिनट हो चुके हैं, ये बहुत अच्छे दिख रहे हैं। अब हमने जो चटनी कूटी थी वो हम इसके अंदर डाल देंगे। चटनी के अलावा हमें कोई भी मसाला इसमें नहीं डालना है। इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पकाएंगे, जिससे इसका जो मसाला है वो आलू पर बहुत अच्छे से मिलजुल जाए। और इस मसाले से जो हमारे आलू के ऊपर की लेयर है वो भी काफ़ी अच्छी क्रिस्पी हो जाती है और चटपटी सी हो जाती है। इसे आप इस तरह से ढककर पकाइए और बीच-बीच में चलाते रहिए।
अब हमारे आलू बिल्कुल अच्छे पक चुके हैं और इसे हम सर्व करने से पहले थोड़ा सा इसमें गैस बंद करने के बाद लेमन जूस ऐड करेंगे। और ये बात आप हमेशा ध्यान रखिए कि लेमन जूस डालने के बाद हमें गैस को नहीं चलाना रहता है। बस, अब हमारे आलू एकदम चटपटे, karare, मसालेदार रेडी हैं। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खाएँगे, ये बहुत अच्छा सा टेस्ट देते हैं। इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। आप इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया गार्निश कर सकते हैं, उससे इसका जो देखने में कलर है बहुत अच्छा लगता है। देखिए हमारे क्रिस्पी आलू एकदम रेडी हैं। गाइज़ ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.